Hey everyone, how are you all? So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है her last wish और ये बुक लिखी है Ajay k Pandey ने। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते तो हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे कोई भी ऐसी वीडियोज़ मिस ना हो। और जो लोग हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो करना चाहते हैं उन सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, आप वहां जाके हमें फॉलो कर सकते हो। तो लास्ट वीडियो हमने देखी थी वीडियो नंबर 12, अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर 13 की और यह है बुक में चैप्टर नंबर 20। अब अगले दिन क्या होता है ना, जो Vijay होता है वो Dr Raza से मिलने गया होता है क्योंकि उसकी ज़िंदगी में ना वैसी बहुत प्रॉब्लम चल रही होती है। अब Vijay के लिए ना Dr Raza सिर्फ एक डॉक्टर ही नहीं रहते, वो उसके काउंसलर भी थे और उसको गाइड भी करते थे कि क्या करना चाहिए। अब डॉक्टर बोलते हैं ना, Vijay तुम ना नर्स की तरह काम कर सकते हो। अब Vijay कहता है ना, मैं कैसे नर्स की तरह काम कर सकता हूँ, ये चीज़ ना कभी उसके दिमाग में आई नहीं थी। अब डॉक्टर बोलते हैं ना, देखो बहुत सिंपल है, तुम एक नर्स से क्या उम्मीद कर सकते हो कि वो तुम्हें इंजेक्शन लगाएगी, तुम्हारा ब्लड प्रेशर नापेगी, ब्लड सैंपल लेगी, ठीक है, तुम्हें सपोर्ट करेगी, केयर करेगी। और जिस तरीके का प्यार और केयर एक परिवार वाला कर सकता है ना, वो नर्स कभी नहीं कर सकती। अब Vijay कहता है ना, क्या ये इतना आसान है? अब डॉक्टर बोलते हैं ना, हाँ ज़्यादा मुश्किल नहीं है, पैथोलॉजी डिपार्टमेंट में जाओ और जो वहाँ पे ना लैब सुपरिटेंडेंट है मिस्टर रविकांत गौतम, मैं उनको बता देता हूँ, वो तुम्हें ना सब कुछ सिखा देंगे कि कैसे इंजेक्शन वगैरह लगाना होता है, कैसे बीपी नापना होता है, तुम 2-3 दिन में ना सब सीख जाओगे। अब Vijay कहता है ना, थैंक यू डॉक्टर. अब जो डॉक्टर होते हैं ना कहता है माय प्लेजर, लेकिन उसको ना कॉन्स्टेंट आपको मॉनिटर करना पड़ेगा, तुम अपनी जॉब के साथ ही कैसे करोगे। अब जो कॉन्फिडेंस था ना वो Vijay बहुत ही कम उसके अंदर होता था, लेकिन उसको पता है आज उसके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है। अब अगले सीन में क्या होता है ना, जो आस्था और Vijay होते हैं वो दोनों ये बात समझ गए थे कि भैया जो बच्चा है ना उसकी बहुत केयर करनी पड़ेगी और जो प्रेगनेंसी है ना वो बिल्कुल भी ईजी होने वाली नहीं है। और जो आस्था है ना उसको अपने आप को बहुत ध्यान देना पड़ेगा, तभी भैया जो बच्चा है वो अच्छा पैदा होगा। और जो Dr rachna थी ना, उन्होंने उसको कहा था आस्था को कि हर 5वें दिन आके ना यहाँ पे कुछ टेस्ट वगैरह होंगे। और जो उसका सी डी फोर काउंट था ना वो हर दूसरे दिन टेस्ट होता था। जो आस्था थी ना वो सारे जो भी डॉक्टर बताते थे सब कुछ फॉलो करती थी और उसकी कंडीशन थी ना अभी के लिए वो स्टेबल थी। लेकिन एक प्रेग्नेंट लेडी एड्स के साथ ये बहुत ही खतरनाक कॉम्बिनेशन था। अब जो Vijay होता है ना वो आस्था को बोलता है, जो नर्स है ना वो थोड़ी महंगी है, तो अब से ना मैं ही तुम्हारी नर्स हूँ। अब जो आस्था है ना ये सुन के हंसने लगती है। अब जो Vijay है ना वो सोचता है कि आस्था ना बस ज़िंदगी भर ऐसी ही स्माइल करती रहे। और जो आस्था थी ना उसने उससे कोई भी सवाल जवाब नहीं करे थे, ना ही वो कोई दूसरी जॉब के लिए देख रही थी। अब Vijay सोचता है ना, क्या ये वही लड़की है जिसको दारू पीना नॉनवेज खाना इतना पसंद था, अब वो बिल्कुल एकदम सादा खाने से भी ओके है, कोई भी नखरे नहीं करती है। पहले ना वो हंसती थी, अब वो सिर्फ स्माइल करती है। और जो उसकी बीवी थी ना वो बदलने लगी थी और वो ना बहुत कमज़ोर हो गई थी, उसको ना कई बार चक्कर आते थे, उल्टी होती थी और उसका छठा महीना था प्रेगनेंसी का।
और ज़्यादातर टाइम Vijay का ना नर्स के तौर पे ही चला जाता था। उसके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता था कि वो अपनी जॉब पे फोकस कर सके। अब वो सोचता है ना कि मैं एक बार कॉलेज में जाके ना प्रिंसिपल से बात कर लेता हूँ। अब जो Vijay होता है ना वो कॉलेज जाता है, जो प्रिंसिपल की सेक्रेटरी होती है ना वो उनसे पूछता है क्या प्रिंसिपल सर हैं अंदर, मुझे ना उनसे कुछ मिनट बात करनी है। अब जो प्रिंसिपल की सेक्रेटरी होती है ना उनको हमेशा पता होता है कि बॉस हैं या नहीं है। वो कहती है रुको मैं तुम्हें देख के बताती हूँ, और शायद वो ये चेक कर रही होंगी कि भैया जो प्रिंसिपल है वो मुझसे मिलना चाहते हैं, हैं या नहीं। अब कुछ मिनट बाद जो Vijay होता है ना वो प्रिंसिपल के कैबिन में जाता है। अब प्रिंसिपल कहते हैं ना हेलो मिस्टर Vijay, आपको देख के बहुत अच्छा लगा, है ना, थोड़ा टॉन्ट मारते हैं। अब Vijay कहता है ना सॉरी सर, मैं ना किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा बिजी था, जो मेरी बीवी है ना वो अच्छी नहीं है, तबीयत ख़राब चल रही है उसकी, और मैंने ना एडमिन वालों को बता दिया था। अब उसके जो प्रिंसिपल होते हैं कहते हैं क्या हुआ तुम्हारी वाइफ को, बिल्कुल एकदम ना नॉर्मल सा पूछते हैं, ऐसा नहीं कि सिंपैथी दिखा रहे हो। अब Vijay कहता है ना सर वो प्रेग्नेंट है। अब जो उसका प्रिंसिपल होता है ना वो फिर से टॉन्ट मानता है, कहता है अरे ये तो बहुत बड़ी दिक्कत है। अब Vijay कहता है ना सर वो प्रेग्नेंट है, उसके लिवर में इन्फेक्शन है और ये चीज़ ना बहुत खतरनाक हो सकती है, अगर मैंने उसकी टेक केयर नहीं करी ना तो हो सकता है मैं उसे खो दूँ। अब जो प्रिंसिपल होते हैं कहते हैं मेरी बेस्ट विशेज़ है तुम्हारे साथ, अब वो ठीक है। अब Vijay कहता है ना नहीं सर वो ठीक नहीं है, इसीलिए मैं आपसे बात करने आया हूँ, मुझे ना आपकी एक मदद चाहिए। उसके सर बोलते हैं ना हाँ बोलो। अब Vijay कहता है ना सर उसकी ना बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, हर वक्त मॉनिटर करना पड़ता है और मेरे घर में ना कोई भी नहीं है जो उसकी देखभाल कर सके, तो इसलिए ना मैं कॉलेज बहुत ही कम टाइम के लिए आ पाऊँगा। अब जो उसके प्रिंसिपल होते हैं ना बड़ा सैड सा चेहरा बनाते हैं, कहते हैं कितना मैक्सिमम टाइम तुम दे सकते हो कॉलेज को। अब Vijay कहता है ना सर मैं तीन घंटे दे सकता हूँ हर दिन, और हर पंद्रह दिन में ना मुझे एक छुट्टी चाहिए होगी क्योंकि मुझे ना उसको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता है, हर पंद्रह दिन बाद उसके चेकअप वगैरह होते हैं। अब जो प्रिंसिपल होता है ना वो थोड़ी देर सोचते हैं, फिर कहते हैं ना Vijay इस केस में तो ना हम तुम्हें आधी सैलरी दे पाएंगे क्योंकि तुम आधे ही दिन आ रहे हो। अब Vijay कहता है ना थैंक यू सर, क्योंकि Vijay था ना उसको पैसों की बिल्कुल भी चिंता नहीं थी, उसके दिमाग में बस Astha की और अपने बच्चे की दो चीज़ों की सबसे ज़्यादा चिंता थी। अब प्रिंसिपल बोलते हैं ना Vijay देखो तुम हार्डली कुछ पढ़ाते हो बच्चों को, मुझे नहीं पता मैं तुम्हारा ये टाइम कैसे यूटिलाइज़ करूँगा, लेकिन सुनो आठ नवंबर को ना एनुअल फंक्शन है कॉलेज का, मैं चाहता हूँ कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ तुम लो, और ये वक्त होगा जब ये जो भी सारा प्रोग्राम होगा ना ये लाइव टेलीकास्ट होगा, क्योंकि जो एचआरडी मिनिस्टर है ना वो हमारे चीफ गेस्ट हैं। अब Vijay कहता है ना सर मैं अपना बेस्ट दूंगा। और जो एट्थ नवंबर था ना उसी दिन Astha का बर्थडे भी था। जो Vijay था ना वो ना तो कहना चाहता था रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, लेकिन वो कुछ बोलता नहीं है। अब अगले सीन में क्या होता है, जो Vijay होता है ना वो अपनी बीवी की बहुत केयर कर रहा होता है। वो सैटरडे को ना अपने घर पे भी नहीं जाता, जिसके पापा मम्मी थे ना वो उसको अलग अलग टाइम पे कॉल करते थे, और वो Vijay सोचता है ना कि मेरे पापा मम्मी एक साथ बैठ के कभी कॉल क्यों नहीं कर सकते। जो पापा थे ना वो कई बार Astha को देखने घर पे भी आए थे, लेकिन जो उसकी मम्मी थी ना उनका अहंकार बीच में आ जा रहा था और वो कभी भी ना उसको घर पे देखने आई नहीं अपनी बहू को। वो सोचता है ना कि अगर मम्मी को Astha की बीमारी के बारे में पता चलेगा ना उनके पास एक और रीज़न मिल जाएगा कि वो उससे और ज़्यादा नफरत करे।
और जो आस्था और Vijay थे ना, हर रात को बैठ के बात करते थे पास्ट के बारे में, फ्यूचर के बारे में। और Vijay को ना बड़ा अजीब सा भी लगता है कई बार जब ये लोग फ्यूचर को लेके बात कर रहे होते हैं, लेकिन एटलीस्ट ये लोग खुश थे कि भाई एक इनकी इमेजिनरी दुनिया है। और जब Vijay सोचता था ना कि रियलिटी कैसे होगी तो उसको बड़ा बुरा लगता था। अब बात होगी सितंबर के सेकेंड वीक की। जो Vijay के पापा थे ना, वो Vijay के घर आते हैं, उसको हैप्पी बर्थडे विश करते हैं। और जो मॉम थी ना, वो भी मालवीय नगर आती है उसको विश करने। और वो सोचता है ना मेरा कैसा परिवार है, वो दोनों एक ही जगह से आ रहे हैं लेकिन एक साथ नहीं आए, अलग अलग आए थे। जो मॉम थी ना वो आस्था से नफरत करती है, जो आस्था है वो मॉम से नफरत करती है, और मैं उन दोनों से प्यार करता हूँ। और जो इंडियन फैमिलीज़ होती है ना, ये ऐसी ही चलती हैं शायद। अब Vijay की मम्मी ना Vijay को बुलाती है पिज़्ज़ा हट पे, जो कि आधे किलोमीटर दूर होता है इनके घर से। अब जैसी Vijay अपनी माँ को देखता है ना, Vijay चाहता है अपनी माँ को हग कर लेता है और वो बहुत कोशिश करता है ना कि मैं अपनी माँ के सामने ना रहूँ। अब Vijay ना अपनी मम्मी के पैर छूता है, कहता है हाय माँ, मैं आपको बहुत मिस कर रहा था। और वो ना अपने आंसू को रोक ही नहीं पा रहा होता है। और उसकी मम्मी कहती है ना कैसे हो तुम Vijay. अब जो Vijay होता है ना वो कुछ नहीं बोलता, बस अपनी माँ को ना बच्चों की तरह हग कर लेता है। और वो सोचता है ना कि मैं कभी बचपन में बड़ा ही नहीं होता, मैं अपनी माँ की गोदी में ना ऐसे ही रहता माँ को हग करके। और ना अचानक से उसकी आंखों में से ना आंसू आने लगते हैं। ये चीज़ उसकी माँ नोटिस कर लेती है और पहली बार ना Vijay अपनी मम्मी के सामने रोया होता है। वो उसकी मम्मी पूछती है ना Vijay क्या तुम ठीक हो? अब Vijay कहता है ना हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ माँ, बस मैं आपको मिस कर रहा था। आप घर पे क्यों नहीं आई, आप घर पे भी तो आ सकती थी। अब उसकी मम्मी बोलती है ना अच्छा तो फाइनली मेरा बेटा झूठ बोलना सीख ही गया है, आस्था ठीक है। अब Vijay कहता है ना तुम उसके बारे में क्यों चिंता कर रही हो? अब उसकी मम्मी बोलती है ना मैं उसके बारे में इसलिए चिंता कर रही हूँ क्योंकि मैं अब दादी बनने वाली हूँ। क्या अभी भी वो तुम पे हुक्म जमाती है या फिर उसने तुम्हारा दिमाग का भी यूज़ करना स्टार्ट कर दिया? अब Vijay कहता है मॉम अब तो कम से कम उसको कोसना बंद करो। अब उसकी मम्मी कहती है ना अच्छा तो तुम अभी भी जोरू के गुलाम हो, हे भगवान अच्छा हुआ मैं घर पे नहीं आई, बाहर ही मिल रही हूँ तुमसे, घर पे आती तो तुम तो मुझे चाय भी नहीं पिलाते। अब Vijay कहता है ना मम्मी प्लीज़ यार, वो आस्था का ही घर नहीं है, वो मेरा भी घर है। और उसकी मम्मी बोलती है ना आस्था ने जॉब क्यों छोड़ी? अब Vijay कहता है ना वो बच्चे को एक्सपेक्ट कर रही है, आपको तो पता ही है। अब Vijay की मम्मी बोलती है ना सब कुछ ठीक तो है ना, तुम कॉलेज रेगुलर क्यों नहीं जा रहे हो, तुम्हारा प्रिंसिपल का कॉल आया था मेरे पे। अब Vijay कहता है ना मम्मी सच तो ये है जो आस्था है ना उसकी प्रेगनेंसी को लेके बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं और उसको ना बहुत देखभाल करनी पड़ती है उसकी, हमेशा उसको बेड रेस्ट चाहिए होता है, हर छोटी चीज़ के लिए ना मुझे जाना पड़ता है, सब्जी खरीदना, दवाइयाँ और डॉक्टर के पास भी जाना होता है। अच्छा ये सब छोड़ो, ये बताओ साउथ अफ्रीका से आप मेरे लिए क्या लेके आई? अब जो उसकी मम्मी होती है ना कहती है ये रहा तुम्हारा गिफ्ट। और जब वो Vijay गिफ्ट खोलता है ना तो उसमें दो घड़ियाँ होती हैं। अब Vijay कहता है अच्छा दो घड़ियाँ, एक आस्था के लिए। अब जो उसकी मम्मी होती है ना वो उसको देखती है, वो लोग पिज़्ज़ा वगैरह खाते हैं। उसकी मम्मी ना एक्सपीरियंस शेयर करती है कि कैसे वो किन किन लोगों से मिली, क्या क्या इंसिडेंट हुए। जो Vijay होता है ना वो भी आस्था के बारे में अच्छी अच्छी चीज़ें बताता है, उसकी मम्मी पापा के बारे में अच्छी चीज़ें बताती हैं, दोनों ऐसे हंसते हैं। और तीन महीने बाद ना आज वो बिल्कुल नॉर्मली स्माइल कर रहा था। अब उसकी मम्मी बोलती है ना Vijay तुम एकमात्र ऐसे पर्सन हो ना दुनिया में जिससे मैं बहुत प्यार करती हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ जो तुम्हारा बच्चा है ना वो अच्छा होगा। अगर किसी भी तरीके की हेल्प चाहिए हो ना तो प्लीज़ मुझे बता देना, मैं चाहती हूँ कि तुम दोनों खुश रहो। अब Vijay कहता है ना, कौन दोनों, बच्चा और मैं? अब Vijay की मम्मी बोलती है ना, मैंने उसको माफ़ नहीं करा क्योंकि वो मेरे बच्चे को मुझसे दूर कर दिया उसने। अब Vijay की मम्मी की आंखों में भी ना हल्के से आंसू होते हैं। अब जो Vijay की मम्मी होती है ना वो बहुत टफ होती है, वो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा इमोशनल बनती है, लेकिन वो ना इमोशनल होकर बोलती है अच्छा ये रहेगा ना कि तुम अलग रहो और खुश रहो, साथ में रह के भी अगर लड़ना होता है ना तो कोई फ़ायदा नहीं होता। अब Vijay को ना खुद नहीं पता होता उसके अंदर इतनी हिम्मत कहाँ से आई होती है। Vijay बोलता है ना, एक दिन आप उसको ज़रूर माफ़ कर दोगी। अब जो अगला चैप्टर होता है वो है चैप्टर नंबर 21। अब जो Astha होती है ना कहती है Vijay चलो बाहर खाना खाने चलते हैं, और आज होता है Vijay का बर्थडे। अब जो Vijay है ना कहता है Astha डॉक्टर ने मना करा है ना बाहर जाने के लिए, बाहर का खाने के लिए, याद है? और Astha बोलती है ना Vijay मैं बस दिन में घर में रहती हूँ, टीवी देखती हूँ, गाने सुनती हूँ, न्यूज़पेपर पढ़ती हूँ, फ़ोन पे बात करती हूँ, और तो और मैं मौत तक ना बस ऐसी इन्हीं चीज़ों में बोर होती रहूँगी। मैं बस बाहर एक ही जगह जाती हूँ, वो है हॉस्पिटल। मैं बाहर जाके एक ही लोगों से मिलती हूँ, वो है डॉक्टर्स। और वो ना थोड़ी अनॉयड भी होती है। अब Vijay कहता है ना चलो ठीक है मैं तुम्हें बाहर लेके जाऊँगा, लेकिन हम बाहर का कुछ भी नहीं खाएंगे रोड साइड का, ठीक है? अब Astha कहती है ना ठीक है ये मैं कर सकती हूँ, और मुझे ना बाहर जाके थोड़ी अच्छी सांस भी मिलेगी, और मुझे ऐसा लगता है ना कि मैं एक पिंजरे में कैद हो गई हूँ, मुझे घुटन सी होती है, मैं तुम्हारा बर्थडे इस घर के अंदर सेलिब्रेट नहीं करना चाहती। अब वो लोग ना पिंड बलूची जाते हैं हौज खास में, और जो पिंड बलूची है ना वो पंजाबी क्यूजीन के लिए जाना जाता है। वो लोग ना एक कॉर्नर वाली टेबल ले लेते हैं और ना छाछ वगैरह ऑर्डर करते हैं और वेजिटेबल बिरयानी ऑर्डर कर देते हैं। अब Vijay ना उसको चढ़ाते हुए कहता है Astha को, मेरा गिफ्ट कहाँ है? अब Astha कहती है ना I am sorry Vijay, तुमने मुझे बाहर जाने ही नहीं दिया तो मैं तुम्हारे लिए कोई गिफ्ट नहीं ला पाई। अब Vijay कहता है ना सबसे अच्छा गिफ्ट तो मेरे लिए ये है ना कि मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसा है जो मुझे अच्छे से जानता है। अब Vijay बोलता है ना जब मैं यंग था तो मैं हमेशा अपने माँ बाप को बोलता था ना कि जब भी आप आओ ना तो मेरे लिए बर्थडे गिफ्ट लेके आना, मेरे लिए क्या गिफ्ट लेके आए हो, और तुम्हारे बारे में क्या, तुम कैसे अपना बर्थडे सेलिब्रेट करती थी। अब Astha बोलती है ना बर्थडे, और ना बड़ा ही सरकास्टिक सी स्माइल देती है, कहती है ना जो मेरी सौतेली बहन थी ना उसका बर्थडे बहुत धूमधाम से मनाया जाता था, मेरा तो कभी बर्थडे ही सेलिब्रेट नहीं होता था, और हार्डली कोई लोग थे जो मुझे बर्थडे विश भी करते थे। मैं चाहती थी ना कि मेरा बर्थडे ह्यूज हो, बहुत लोग सेलिब्रेट करें, बहुत अजीब थी वो बात। अब Vijay कहता है ना हाँ और बताओ मुझे और जानना है। और जो Astha होती है ना वो बिरयानी खा रही होती है। अब Astha बोलती है ना मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में ये चाहा ना कि मैं एक बर्थडे पार्टी ऑर्गेनाइज करूँ जहाँ पे हज़ारों लोग हों, ये मेरी एक ख्वाहिश थी, बहुत सारे लोग मेरे लिए गाना गाएं, टोस्ट करें, डांस करें मेरे लिए, और मैं उन सब के बीच में खड़ी हूँ। लेकिन अब Vijay कहता है लेकिन, अब Astha बोलती है ना लेकिन मुझे ऐसा फील होता है ना कि सबसे अच्छा बर्थडे सेलिब्रेशन तब होता है जब जिन आप लोगों से प्यार करते हो ना वो आपके साथ होते हैं, भले ही कुछ ही लोग हों, लेकिन अगर आप जिनसे प्यार करते हो वो लोग आपसे प्यार करते हैं ना तो वो काफ़ी है, रैदर देन हज़ारों लोग खड़े हैं और वो आपको विश कर रहे हैं।
अब Vijay कहता है ना, ये चेंज कैसे? अब आस्था कहती है ना, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि शायद मुझे एक बहुत लविंग पर्सन मिल गया है, तुम। अब भैया जो Vijay है ना वो कुछ नहीं बोलता। अब Vijay कहता है ना, मेरा एक क्वेश्चन है तुम्हारे लिए। अब जो आस्था है ना वो सर हिला के हाँ कहती है। Vijay कहता है ना, अगर तुम्हें कभी किसी से माफ़ी मांगनी हो तो वो पर्सन कौन होगा, तुम किसको माफ़ करना चाहोगी? अब Vijay ना जानबूझ के ये सवाल पूछ रहा होता है। अब जो आस्था होती है कहती है ना, हमारी माँ। अब आस्था बोलती है ना, मैं अपनी माँ को माफ़ करना चाहूँगी और मैं तुम्हारी माँ से भी माफ़ी मांगना चाहूँगी। अब जो Vijay होता है ना वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि भाई आस्था की मम्मी का भी इसमें नाम होता है, जबकि वो ये सोचा था कि यहाँ पे वो Daniel का नाम लेगी। अब आस्था बोलती है ना, मैं अपनी माँ को माफ़ कर दूँगी क्योंकि मैं अब खुश हूँ। जो अतीत था ना वो तो अतीत था, हम अतीत को बिल्कुल भी नहीं बदल सकते, और जो अतीत की चीज़ें हैं ना, अगर हम उसको साथ लेके चलेंगे तो हम कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमें किसी ना किसी दिन जो दर्द है अतीत का वो हमें भुलाना पड़ेगा। हम लोग बहुत रोए थे अतीत में, बहुत चीज़ें ख़राब हुई थी, लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क ये पड़ता है कि हम आखिरी की जो अपनी ज़िंदगी के दिन है वो हम कैसे जी रहे हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारी ज़िंदगी का फर्स्ट चैप्टर कैसा था, इससे फ़र्क पड़ता है जो हमारी ज़िंदगी का लास्ट चैप्टर था ना वो कैसा था और हमने अपनी ज़िंदगी की जो रेस है उसमें कैसे करा है। तो हंसते रहो, माफ़ कर दो, अपने आप में विश्वास करो और प्यार दोबारा से करो। अब जो Vijay होता है कहता है वाह, आज तो मेरी बीवी फिलोसफर है। और Vijay ना नोटिस करता है कि जो उसकी बीवी है ना अब वो बिल्कुल ही डिफरेंट हो चुकी है, पता नहीं उसके अंदर क्या बदल गया, बच्चे की वजह से बदला, बीमारी की वजह से बदला। अब Vijay कहता है ना, तुम मेरी माँ से क्यों माफ़ी मांगना चाहती हो? अब आस्था बोलती है ना, तुम्हें पता है मैंने कभी ना किसी से भी माफ़ी नहीं मांगी, किसी से भी नहीं, और माफ़ी मांगना ना मेरे वो हैबिट में है ही नहीं। अगर मुझे पता भी होता था ना मेरी गलती है, लेकिन तब भी मैं अपने आप को कन्विंस कर लेती थी कि भैया मैं माफ़ी नहीं मांगूंगी। और अब जब मैं खुद माँ बनने वाली हूँ ना, तो भैया मुझे रियलाइज़ होता है कि भाई मैं अपने बच्चे से ना एक मिनट के लिए भी दूर नहीं रह सकती हूँ, और मेरे लिए ना मेरे बच्चे से आज ज़रूरी कुछ भी नहीं है। और ये कह के ना उसकी आंखों में से आंसू आने लगते हैं। अब जो Vijay होता है ना कहता है प्लीज़ यार मेरा बर्थडे है, और उसका हाथ ना अपने हाथों में ले लेता है। अब आस्था बोलती है ना, मैं तुम्हारी माँ से माफ़ी मांगना चाहती हूँ क्योंकि मैंने उनके बच्चे को उनसे दूर कर दिया। अब अगले सीन में क्या होता है ना, जो आस्था होती है उसके बहुत पेट में दर्द हो रहा होता है। अब Vijay कहता है ना, ये सब कुछ बिरयानी की वजह से हुआ है, मैं तुम्हें मना करा था ना हम बाहर नहीं जाते हैं, और बाहर जाके कुछ ना खाना ना बड़ा मुश्किल हो जाता है, जल्दी से तैयार हो जाओ, हम लोग हॉस्पिटल अभी जा रहे हैं। अब जो Vijay होता है ना वो गुस्सा भी होता है, डरा हुआ भी होता है, क्योंकि आस्था के तो दर्द हो रहा है। अब वो लोग ना फटाफट कार में बैठते हैं, हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। और जो आस्था की सिचुएशन थी ना वो बहुत ही ख़राब थी। एक तो पेट में दर्द, उसके अलावा एड्स की बीमारी, बच्चा पेट में, और वही सोच के ना बड़ा परेशान हो रहा होता है। और वो ना रास्ते पर जब जा रहे होते हैं तो कोई एक दूसरे से वो लोग कुछ भी बात नहीं करते। जो आस्था होती है जब लोग हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, आस्था बेड पे लेटी हुई होती है। जो Dr Rachna होती है ना वो सजेस्ट करती है कि अल्ट्रासाउंड करा लेते हैं। जो नर्स होती है ना वो आस्था को अल्ट्रासाउंड के लिए लेके चली जाती है।
अब जो Vijay होता है ना वो रचना, Dr rachna से बात करना शुरू करता है। वो कहता है ना डॉक्टर कैसी है वो, क्या ठीक हो जाएगी? अब रचना बोलती है ना हाँ सिचुएशन कंट्रोल में है और सातवां महीना चल रहा है, दर्द और भी हो सकता है, मैं तो यही तुम्हें सजेस्ट करूँगी ना कि डिलीवरी होने तक वो यहीं पे admit हो जाए। अब कुछ सेकंड बाद ना जो डॉक्टर होते हैं वो कहते हैं मेरे पास ना तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर है। अब Vijay कहता है अच्छी खबर? अब Dr rachna बोलती है ना Dr Raza ने ना आस्था का केस एड्स के सेमिनार में डिस्कस कर रहा था जो दिल्ली में हुआ था, और एक डॉक्टर की टीम है ना जो इंटरेस्टेड है, जो तुम्हारी मदद कर सकती है, वो चाहते हैं कि वो आस्था को स्टडी करें, उसके केस को स्टडी करें और उसकी ट्रीटमेंट में हेल्प करें। अब Vijay कहता है ना वो उसके केस को स्टडी करना चाहते हैं, इसका मतलब क्या वो कोई एक्सपेरिमेंट वगैरह करेंगे? अब Dr rachna होती है कहते हैं नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, जो डॉक्टर है ना वो अमेरिका से हैं और वो ऐसे केसों में ना उन्होंने पहले भी हैंडल करे हैं, वो कुछ रिसर्च वगैरह करेंगे इंडिया में आके, तो हमने उनको आस्था का केस बताया और वो हमारी हेल्प करने के लिए तैयार भी हो गए। अब Vijay कहता है ना क्या वो एच I we को ठीक कर सकते हैं? अब जो आस्था है ना कहती है नहीं Vijay, जो डॉक्टर्स है ना वो आके उसकी कंडीशन देखेंगे, वो ये कोशिश करेंगे कि अच्छे हेल्दी बच्चे को जन्म दिया जा सके, और ये चीज़ ना आस्था के लिए तो कोई फ़ायदेमंद थी नहीं। अब Vijay कहता है ना अच्छा डॉक्टर, मुझे ना आस्था की हेल्थ को लेके बहुत ज़्यादा चिंता है, मेरी सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी ना आस्था की हेल्थ है। अब जो Dr rachna होती है ना कहती है एक काम करो तुम आराम से बाहर वेट कर लो, मैं तुम्हें बुलाती हूँ जब रिपोर्ट्स वगैरह आ जाएंगी। अब जो Vijay होता है ना वो वही सब कुछ सोच रहा होता है कि भैया डॉक्टर आने वाले हैं, वो हम मदद करेंगे। अब जो Vijay होता है ना वो वही सब कुछ सोच रहा होता है जो डॉक्टर ने बोला होता है। वो बाहर कैबिन के बाहर बैठ के ना वेट कर रहा होता है। जो आस्था होती है ना वो अभी भी कमरे में होती है, और जो Dr Raza और Dr rachna होते हैं ना वो उसको फिर कैबिन में बुला लेते हैं। जो भी सारी सिचुएशन होती है ना वो डिस्कस करने के लिए, जो रिपोर्ट्स होती हैं वो आ चुकी होती हैं, और वो ना खुद भी एक कपल है तो वो समझते हैं कि Vijay किस हालत से गुजर रहा है। अब Dr rachna बोलती है ना देखो Vijay, उसको ना इन्फेक्शन हो गया उसके पेट में, और मैं तुम्हें ये सजेस्ट कर रही हूँ ना कि हम उसको अभी admit कर लेते हैं और हम उसको तब तक admit करके रखेंगे जब तक बच्चे की डिलीवरी ना हो जाए, अगर तुम्हारे लिए ठीक है तो। अब जो Vijay होता है ना कहता है अच्छा लेकिन क्यों? अब डॉक्टर बोलते हैं ना देखो अगर कोई भी हल्की सी भी प्रॉब्लम आएगी ना तो हम लोग फटाफट टेस्ट करेंगे और हम लोग डॉक्टर के साथ उसकी रिपोर्ट शेयर करते रहेंगे स्काइप के थ्रू, ताकि सब कुछ चीज़ें अच्छी चलती रहें। मैं तो यही तुम्हें सजेस्ट करूँगी कि भाई उसको हॉस्पिटलाइज कर लो अभी के लिए और एक ना साइन कर दो लेटर ऑफ ऑथराइजेशन। अब Vijay कहता है ना मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है साइन करने में ऑथराइजेशन लेटर, लेकिन मुझे ऐसा लगता नहीं ये बहुत ज़्यादा महंगा ट्रीटमेंट होगा। अब डॉक्टर बोलते हैं ना खर्चे के अलावा भी एक और प्रॉब्लम है। अब Vijay बोलता है ना क्या? और जो ये प्रॉब्लम वर्ड था ना अब तो Vijay इससे बिल्कुल वाकिफ़ हो चुका था। अब डॉक्टर बोलते हैं ना मैं चाहती हूँ ना कि तुम स्ट्रांग रहो, अगर वो एक नॉर्मल बच्चे को जन्म नहीं दे पाती है तो मजबूरन हमें ना उसको ऑपरेशन करना पड़ेगा सी सेक्शन वाला, और अगर उसका ऑपरेशन होगा तो हो सकता है वो चीज़ से वो रिकवर ही ना कर पाए। अब Vijay कहता है इसका मतलब क्या हुआ?
अब वो बोलते हैं ना, देखो Vijay, जो उसका इम्यून सिस्टम है ना वो दिन प्रतिदिन गिरता जा रहा है, और सी सेक्शन करने के लिए ना हमें चाहते हैं कि वो रिकवर करे, एटलीस्ट उसकी बॉडी तो रिकवर करे। जो उसका C D four C D eight ratio है ना और डब्ल्यू बी सी बहुत कम है, अगर वो सुधरा नहीं ना तो ऐसा होगा कि अगर हम उसका ऑपरेशन करेंगे तो जो उसका खून है वो निकलना बंद ही नहीं होगा, वो खून बहता रहेगा, और अगर खून बहता रहा ना तो फिर वो मर जाएगी। और जो ये शब्द थे ना भैया, ये तो बिल्कुल Vijay को एकदम सुन करके रख देते हैं, क्योंकि उसको ये तो पता था कि वो Astha को खो देगा, लेकिन वो वक्त इतना जल्दी आ जाएगा उसको ये नहीं पता था। अब डॉक्टर बोलते हैं ना, देखो हम लोग अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं मदद करने की, अगर सब कुछ ठीक रहा ना तो हो सकता है वो नॉर्मल बच्चे को जन्म दे दे। अब Vijay कहता है ना, ठीक है डॉक्टर, लेकिन आप रिकमेंड कर रहे हो उसको हॉस्पिटलाइज कर लोगे अगले दो महीने के लिए, ये बहुत एक्सपेंसिव होगा। अब डॉक्टर बोलते हैं ना, देखो हम लोग ना अपनी कंसल्टेंसी फ़ीस नहीं लेंगे, ये हम अपनी तरफ से कर सकते हैं। Vijay कहता है थैंक्स, और आपको आइडिया होगा कितना खर्चा आ जाएगा। अब डॉक्टर्स ना कुछ सेकंड के लिए सोचते हैं, कहते हैं ना इस बारे में देखो हमें पता नहीं है, तुम अकाउंट्स डिपार्टमेंट में चले जाओ, उनके साथ एक बार बात कर लो, एक रफ एस्टिमेट मैं तुम्हें बताऊं तो बीस से तीस लाख का खर्चा आएगा। अब Vijay कहता है तीस लाख, हे भगवान। अब डॉक्टर बोलते हैं ना, अगर तुम चाहो तो तुम जनरल वार्ड ले सकते हो, प्राइवेट वार्ड मत लेना, थोड़े बहुत तुम्हारे पैसे बच जाएंगे। जबकि मैं तुम्हें यही रिकमेंड करूँगा ना कि तुम एक प्राइवेट वाला वार्ड लेना, क्योंकि एच आई वी पेशेंट को ना लोग गलत नज़र से देखते हैं। अब डॉक्टर बोलते हैं ना, मैं समझ रहा हूँ तुम्हारे लिए खर्चे की एक प्रॉब्लम है, तुम चाहो तो मैं तुम्हें गवर्नमेंट हॉस्पिटल के लिए रेफ़र कर सकता हूँ। अब Vijay कहता है ना, ऐसा हो सकता है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इसका इलाज हो जाए। अब वो कहते हैं ना, वो तुम्हें डिसाइड करना है Vijay. अब Vijay कहता है ना, मैं Astha के लिए लड़ाई करूँगा, फिर चाहे उसके लिए मुझे किस हद तक भी गुजरना पड़े। अब Vijay क्या कहता है ना, वो लेटर साइन कर देता है, उसमें लिखा होता है ना कि अगर कल को कोई भी बात हो जाए तो हॉस्पिटल, डॉक्टर, स्टाफ कोई भी जिम्मेदार नहीं होगा। अब जो Vijay है ना, वो सोचता है कि मैं Astha को नहीं बताऊंगा कि डॉक्टर उसको भर्ती करने के लिए कह रहे हैं, क्योंकि जो Astha है ना फिर वो बहुत ज़्यादा चिंता करेगी, और जब वो खर्चा सुनेगी तब तो भैया वो ऐसा होगा कि उसके ऊपर किसी ने बॉम्ब गिरा दिया हो। अब जो Vijay होता है ना, उसको बोलता है कि तुम टेंशन मत लो, जो नर्स है ना वो तुम्हारी टेक केयर करेगी, मैं अगले कुछ घंटों में ना वापस आ जाऊँगा। और ये चीज़ ना बहुत अजीब थी, जो Astha थी ना उसने उससे पूछा ही नहीं था कि भाई तुम कहाँ जा रहे हो। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो ख़त्म, एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.